हेलो स्टूडेंट्स, complex number से ये हमारा अगला क्वेश्चन है। Let a and b be two positive real numbers and z1 and z2 be two non-zero complex numbers such that a mod of z1 equal to b mod of z2. If z equal to a z1 over b z2 plus b z2 over a z1, then हमें यहाँ पर चार ऑप्शंस दे रखे हैं। देखो, जब कभी इस टाइप के ऑप्शंस आपको दे रखे होते हैं ना, real z, imaginary z, mod z, तो मेन चीज़ ये है कि z का अगर आपको आर्गन प्लेन डायग्राम आपको समझ में आ गया तो फिर ये चारों ऑप्शंस के जो आंसर्स हैं वो आसानी से आपको समझ में आ जाएंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, z जिस फॉर्म में आपको यहाँ पर दे रखा है उस फॉर्म से हम इसको आर्गन प्लेन में रिप्रेजेंट करने का तरीका ढूंढते हैं। अच्छा, आप यहाँ पर एक चीज़ देखें, हमें यहाँ पर लिखा है, दे रखा है z equal to a z one over b z two, और ये दूसरी जो चीज़ है वो पहले वाली की जस्ट रेसिप्रोकल है, है ना। ए जेड वन यहाँ है और बी जेड टू यहाँ है, ये जस्ट उल्टा है। तो अगर मैं इसको ओमेगा कंसिडर करूँ तो फिर ये हमारे पास हो जाएगा वन ओवर ओमेगा। तो कुछ भी नाम दे सकते हो, कोई भी complex number नाम दे सकते हो, मैं अभी के लिए ओमेगा ले रहा हूँ। तो a z one over b z two ये है, तो फिर ये हमारे पास वन ओवर ओमेगा हो जाएगा। तो z का रिप्रेजेंटेशन हमने कैसे देख लिया, z हो गया हमारे पास omega plus one over omega, यहाँ तक ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर हमें ऑलरेडी कोई कुछ चीज़ें गिवन दे रखी हैं, ठीक है, मॉड z1 है, मॉड z2 है। तो मैं क्या करता हूँ कि ये जो मेरे पास यहाँ omega a z one over b z two दे रखा है ना, मैं इसमें दोनों तरफ एक बार मॉड लेके देखता हूँ तो मुझे पता लग जाएगा कि ये जो ओमेगा है इसका मॉडुलस है कितना एक्चुअली, क्योंकि ओमेगा इटसेल्फ एक complex number है, तो इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका होता है omega equal to mod of omega cos theta plus iota sine theta. तो ओमेगा की वैल्यू ये होती है। तो मैं यहाँ पर जो ओमेगा मैंने रखा हुआ है तो इस ओमेगा की जगह मैं ये रखना चाहूँगा, लेकिन उससे पहले मुझे मॉड ऑफ ओमेगा पता होना चाहिए, जो कि मुझे यहीं से मिल सकता है। तो मैं यहाँ पर दोनों तरफ अगर मॉड लेता हूँ तो mod of omega equal to a का मॉड लेके कोई फ़ायदा तो है नहीं, क्योंकि ऑलरेडी क्वेश्चन में दे रखा है कि ए और b be two positive real numbers. तो पूरा मॉड लेने के बाद आप ए को बाहर रख सकते हैं, तो ये मॉड ऑफ z1 हो जाएगा, यहाँ पर ये b mod of z2 हो जाएगा, ठीक है। अब हमें पता है a z one b z two के बराबर है, a mod of z one b mod of z two के बराबर है, तो ये दोनों यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो मॉड डब्ल्यू ओमेगा कितना आ गया, वन के। तो अगर मैं यहाँ पर पुट करता हूँ तो मुझे ओमेगा कितना मिल जाएगा, ओमेगा मिल जाएगा one cos theta plus iota sine theta, है ना। तो क्या मिल जाएगा, मैं सिर्फ लिख लेता हूँ cos theta plus iota sine theta, जिसको मैं ई आयोटा थीटा भी लिख सकता हूँ। अब मैं ये वैल्यू यहाँ पुट करता हूँ और उसके बाद सॉल्व करके देखता हूँ क्या आ रहा है। तो z इक्वल टू ओमेगा है ई आयोटा थीटा प्लस, अगर मैं यहाँ पर ई आयोटा थीटा पुट करूँ और उसके बाद ऊपर लेके आऊँ तो हो जाएगा ई माइनस आयोटा थीटा, है ना। अब ई आयोटा थीटा और E iota, E minus iota theta, इन दोनों को की वैल्यूज अगर मैं पुट करूं तो देखो ई आयोटा थीटा है हमारा cos theta plus iota sine theta, और ये है cos theta minus iota sine theta. ये कैंसिल हो जाएंगे तो z की वैल्यू कितनी आ गई, टू कॉस थीटा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो z हमारे पास आया है ये है प्योरली रियल, ठीक है, प्योरली रियल है। तो आपको पता है अगर ये हमारे पास एक आर्गन प्लेन है, इसमें एक्स एक्सिस को रियल एक्सिस कहते हैं और वाई एक्सिस को इमेजिनरी एक्सिस। तो जो प्योरली रियल complex नंबर्स होते हैं वो एक्स एक्सिस में लाई करते हैं। तो ऑब्वियसली हमारे पास जो z जो कि प्योरली रियल आया है वो एक्स एक्सिस में लाई करेगा, तो एक्स एक्सिस में इमेजिनरी वैल्यू क्या होती है, जीरो। तो आप यहाँ पर ये कहोगे कि इमेजिनरी वैल्यू ऑफ z हमारे पास कितनी है, जीरो। तो ये जो आंसर है देखो आप यहाँ पर कहाँ पर मैच कर रहा है, imaginary z equal to zero, ठीक है। तो ये हमारे पास ये ऑप्शन यहाँ पर ट्रू बैठता है। तो क्योंकि ये रियल है तो ये वाली वैल्यू तो गलत हो गई। इसमें एक ऑप्शन और देखा, वैसे तो यही एग्जैक्टली एक ही आंसर है हमारा, लेकिन क्या बाकी आंसर्स भी पॉसिबल हैं। तो यहाँ देखो ये लिखा है mod z equal to a over b, तो ये ऑप्शन सही है या नहीं है ये पता करने के लिए मैं आपको एक चीज़ और बता दूं। देखिए ये लिखा हुआ है z equal to two cos theta, और हमें पता है जो कॉस थीटा होता है वो माइनस वन से वन के बीच में लाई कर रहा है, है ना। इसको थोड़ा सा मैं अगर सिंप्लीफाई करके दिखाऊं, ये देखो कॉस थीटा आपका जो है माइनस वन और वन इसके बीच में लाई करता है। तो अगर मैं सबको टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो minus two is less than equal to two cos theta less than equal to two हो गया। अब ये किसके बराबर है, है ना, z था ये, ये हमने सॉल्व किया तो z आया। तो इसका मतलब z जो है उसकी वैल्यू माइनस टू और टू के बीच में लाई करती है, है ना। z इन दोनों के बीच में ऑसिलेट कर रहा है, मतलब उसकी वैल्यू इनके बीच में लाई करती है। यहाँ पर लिखा है, और अगर मैं मॉड z निकालूं तो क्या होगा, mod z is greater than equal to zero less than equal to two. तो आप देखो यहाँ पर लिखा है mod z is greater than two, है ना, तो ये तो फॉल्स हो गया। और mod z equal to a over b, हमें a और b तो पता ही नहीं है क्या है, तो हम ये कह नहीं सकते कि ये आंसर इस आंसर से मैच करेगा। तो इस तरह से मैंने सारे ऑप्शंस को क्लियर कर दिया कि क्या चीज़ है इस सोल्यूशन में। तो बच्चों अगर सोल्यूशन आपको समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.